अब्सक्राइब कर ले और घंटी दबा ले ताकि आप ऐसी वीडियो से मिस न कर पाएं नमस्कार भंडार टीवी के इस नए एपसोड में आप सभी कफिर से स्वागत है दोस्तों और आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सिर्फ एक महीना और पेट की चर्वी खुद पिघलते देख हैरान नहीं हुए तो कहना दोस्तों आज के इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए क्योंकि आधी वीडियो को देखकर आप अपना ही पैसा और समय बर्बात कर लेंगे क्योंकि यहां जो अभी मैं जानकारी देने वाला हूँ यह बहुत ही इंपोर्टेंट है आपकी चर्वी को घटाने के लिए तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए और अंत तक देखिए इस वीडियो को शुरू करने इस पहले मेरी सिर्फ और सिर्फ आपसे एक छोटी से रिक्वेश रहीगी कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल भंडार टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें दोस्तो इस नुस्खे में हम तीन चीजों का इस्तमाल करने वाले हैं और आपको नुस्खा बना करके दिखाने वाले हैं तो चली बनाते हैं तो दोस्तो इस नुस्खे को बनाने के लिए जो सबसे पहली चीज आपको लेनी है वो है एक ग्लास ले ले रहा है ग्लास इस प्रकार से लेने के बाद आपको जो पहली चीज जो यहां इस्तमाल करनी है वो है दोस्तो शहद शहद की मात्रा लगभग दो चम्मच एक ग्लास में डाल लेनी है ये दो चम्मच शहद मैंने डाल दिया अब यहाँ जो आपको दूसरी चीज इस्तमाल करनी है दोस्तो वो है नीवू, आपको यहाँ नीवू का इस्तमाल करना है, आपको आधा नीवू लेकर के उसका पूरा रस इस एक गलास में डाल देना है इस प्रकार से, इस प्रकार से इन दोनों चीजों को डालने के बाद आ और उबलता हुआ पानी को आपको ले करके उसे गुनगुना कर देना है, मतलब उबलता हुआ पानी को आप गुनगुना कर दीजिए, जिससे उसके अंदर मौझूद जो बैक्टीरियास रहेंगे वो खत्म हो जाएंगे, तो दोस्तो हमारे जो नुस्खा है बनके तयार हो च कि यहां पर हमने जो है शहद का इस्तमाल किया है, अगर आप यहां सिर्फ नीबु का इस्तमाल करते तो दोस्तो आपका वजन घटने के जगा उल्टा और बढ़ने लगता, यह बिल्कुल विपरीत काम करता है, तो दोस्तो यह थी हमारी आज के जानकारी, अगर आपको आज के बैल आइकन को दबा लिजी ताकि आप इस परकार की वीडियो मिस ना कर पाए, मिलते हैं आप से दूसरे वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार